हेलो नमस्ते अदाब सस्रिया काल केम छो और कसा का है दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त नमन गुपता फ्रम कार्सोनेक्स मिनिस्टर रोड हैदरबाद आज हमारे सामने आई है यह ब्यूरफुल क्रेटा इवेरियंट जिससे हम एक अलगी तरीके से एक ब्यूरफुल वे में अक्सेसराइज करने वाले है वेल फ्रेंज इस गाडी के अंदर जो प्रॉडक्स लगने वाले है उसका जो एक रिजल्ट आने वाला है जो एक आउटकम होने वाला है यू गाइज आ गोईं टो लॉफ दिस बेस मॉडल वेहिकल इवन मोर तो स्टाट ओफ विद ग्लिम्स अक्सेसरी जो हम इसमें डालने वाले है दोस्तों हम इस गाड़ी के अंदर जो तच्स्क्रीन सिस्टेम डालने वाले है वी आर गिविंग दे ब्लॉपंक सैंटा रोसा 985 दोस्तों दिस इस लेटेस्ट लांच ओफ लॉपंक हेड यूनिट विद अक्ता कॉर प्रोसेसर वि यह हम इसमें इंटिग्रेट कर रहे है ब्यूटफुल रेजर का ड्रोन 360 कैमरा आज 360 कैमरा उस भी दोस्तों कई सारे ब्रांच में आते ही है लेकिन जो रेजर की जो क्लारीटी है जो उसका एक फील गूट फाक्टर जो उसका एक एरिया कवरेज है जो कैमरा का जो एंगल क मिलेगा talking about the speakers in this car हम कोई woofer amp नहीं लगा रहे है लेकिन हम इस गाड़ी के अंदर सामने दोर में दे रहे है the Audison AK 6.5 C2 component the only component with 2 ohms and Audison friends जिसके अंदर एक speaker, एक tweeter और dual crossovers आएंगे तो audio clarity is no doubt going to be something very crisp, something very clear and पीछे door में हम दाल रहे है the Audison APX 6.5 that is a proper coaxial speaker, speaker में built-in tweeter रहेगा to make sure that the surround effect from all around the car is pretty good. Apart from all those things, the kind of side upgrades हम इस गाड़ी में करने वाले है are literally another level. base model गाड़ी है दोस्तों तो आपको तो पता ही है इसमें alloys कुछ आते ही नहीं है, हम इस गाड़ी में बिना कोई tire को बदले, same 16 inches के ही tire में ये beautiful Hyundai designed alloys दाल रहे है these are not the original Hyundai दोस्तों बड़ इसका जो performance रहेगा, जिस तरीके का ये road grip देगा, जो stability देगा, same 16 inch के ही tire में, बिना tires को change करे, it is literally amazing. apart from all those things, इस गाड़ी के अंदर, जो door के अंदर भी जो damping होने वाली है, जो ये basic सा, plain सा जो door pad है, हम उदर proper high res audio की damping करने वाले है तो दोस्तों, the kind of vibrations which are generated, let it be because of the bass of the speaker, और भी outside noise, वो भी drastic cut off हो जाएगा and yes, फोड़ा सा गाड़ी में एक feel good factor और जादे improve करने के लिए, हम इसमें लगा रहे है, हमारा razor का premium ambient slide friends, ये voice controlled ambient slide लगने के बाद, जो गाड़ी का एक औरा रहेगा अंदर से, जो vibe रहेगा ना, it is going to be amazing तो in short, ये गाड़ी अब कुछी पल के लिए base model है, कुछी देर बाद, जब हम इसमें पूरे accessories लगा देंगे, the kind of upgraded look it would come up with, the kind of premium feel इसमें जो आ जाएगा, ये भाई कोई base model रहने नहीं वाली है तो stay tuned, next segment में मैं बताऊँगा, किस तरीके से इसका, एक uplifted look आप लोग को दिखाई देगा दोस्तों, अभी शाम का time है, and I thought it is the best time for you guys to see the actual focus and throw of these laser flux lights on the road दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर हमने ये 200 watt के laser flux lights लगाए, ये कोई regular LED bulbs नहीं है इसका जिस तरीके का focus रहेगा road पर, जिस तरीके का spread and spot दोनों hit करेगा, ओ भाई शाम, it is going to be amazing So this is the light जो हमने इस गाड़ी में दाला है, 18 months replacement guarantee के साथ आएगा, 50,000 working hours life है, and 22,000 lumens, इसके अंदर power generate होता है भाई, जी हाँ, 22,000 lumens तो same headlight assembly है, same wiring है, same socket है, सिफ हमने bulb निकाला और नया bulb लगाया है, that's it And up in front of those street lights at the top friends, कोई अंधेरी road पे नहीं, proper ये street light road पे हम test करने वाले है, कि ये lights रात में कैसे perform करेंगे So let me just switch on the low beam first over here, you can see this is the proper low beam lights on the road, proper सामने के तरफ में एक straight beam के जैसा light आचुकी है, आप देख सकते हो The low beam throw actually of these lights are about 80 meters, and high beam डालता ही, आप देख सकते हो, किस तरीके से वो road आगे तक चमक चुकी है So this is basically the light, only low beam, and this is the light with the high beam Can you see the difference on the road friends, दोस्तों ये जो lights आप देख रहे हो, 200% का spread light रहेगा इसके अंदर And 100 meters का spot focus, feet 9 meters, तो lighting wise इससे better light आज तक हमारे industry में कुछ बनी नहीं है अब बाकी के accessories कल दिन के time पर ज़रूर बताऊंगा दोस्तों अब हम बात कने वाले the rest over accessories, जो हमने इस क्रेटा गाड़ी में लगा है देखेंगे कितना impactful उसका result आया है वल सामने से अगर आप बात करेंगे, सबसे पहले तो हमने यह original Hyundai genuine accessory की grill लगाई है जो base model क्रेटा होती है दोस्तों उसको border में silver होता है और बीच में पूरा matte black आता है टॉप model की जो grill जो हमने लगाई है, border में पूरा chrome है और इसके center में light gray है, तो it actually looks good replacement grill है, कोई उपर से चिपका ISO नहीं है and original Hyundai genuine accessory है इसी grill को compliment करते हुए हमने यहां पर एक सामने body fit bumper डाला है दोस्तों more than a skid plate में diffuser इसलिए prefer करता हूँ क्योंकि वह look के साथ-साथ safety भी आट करता है skid plate will only give you a cosmetic beauty लेकिन कोई भी आके मारेगा, again the impact is directly the skid plate and the car chasing इसमें at least आपको protection भी आएगा and साथ-साथ look and design भी classy सा है apart from that headlights तो आपने कल रात देखी लिया है, हमने इसमें जो दाले है along with the headlights हमने नीचे के तरफ में fog lights को भी white color के lights में convert किया है so overall look अगर आप देखोगे headlight and fog light दोनों white होने के बाद it actually gives us a very classy सा look from the front profile apart from these accessories in the front profile दोस्तों, side profile accessories are also something very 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 good in this car well, सबसे पहले तो बात करेंगे about this beautiful roof rails जो हमने दाले है ये कोई regular black silver roof rail नहीं है दोस्तों, हमने इदर फूरा full black color का roof rail दिया है which again gives us a little sporty look door visors, carbon black finish के अंदर हमने दाले है lower window garnishing हमने add किये, door handles पे chrome दाला है and एक amazing सा side footrest दिया है in all black finish तो कोई आ के मारेगा, तो ये जो SS finish है it'll make sure के भई, the protection is intact to the car and obviously getting in and getting out also becomes very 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 easy because of this side footrest जो हमने इसमें दाला है apart from that दोस्तों, हमने इसके glasses पे लगा है हमारा nano ceramic sun film जो basically एक 75% transparent see-through paper है visibility wise, अगर आप ये film के through देखोगे you will hardly feel any difference मतलब the view with the film on and the view without the film hardly कोई, you know, darkness रहेगा just 30% dark which is as per norm span India लेकिन still, जिस तरीके से heat cut करेगा जिस तरीके से AC efficiency देता है एक jet black paper के जैसा match करेगा friends the most important and the amazing most profile जो एक accessory, जो गाड़ी का look अलगी level पर transform कर रहा है आथ दोस beautiful 16 inches alloys दोस्तों आप खुद देख सकते हो कितने amazing सा design नहीं है ये alloys का हमने इसमें कोई tire को change नहीं किया कोई mileage या कोई आपको एक single person भी you know wastage का problem नहीं होगा उसी same tire के अंदर हमने ये amazing से design के alloys लगाए है आप खुद देख सकते हो दोस्तों how beautifully it has gelled around with the vehicle लगा है with the twin exhaust so anybody comes and hits it is the first point of impact safety के साथ साथ look and design भी 10 on 10 है इसके अलावा reflectors में भी हमने यहां पर lights दाले हैं एंड जब हम indicators on कर देंगे तो you can see that a matrix style light continuous उसके अंदर run करते रहेगी so those are the reflector LEDs जो हमने इस गाड़ी में लगाए है यह सब पूरे तो exterior की बात हुई दोस्तों interiors हमने जो इस गाड़ी के अंदर किया है those are again very promising आईए न प्लीज well friends सबसे पहले तो बात करेंगे about those beautiful mats inside the car जिस गाड़ी जिस तरीके से हमने दाले है those are our pre-molded mats already आपके floor के shape के साबसे pre-molded होते है कोई seats खोलना cutting gumming कुछ भी नहीं आपके floor में जैसा bulge है जैसा depression है matting में बना हुआ रहेगा 100% waterproof mats है odor proof mats है maintenance wise easy कर देगी आपकी गाड़ी की you know maintenance seat covers top model sxo style 1.8 mm thickness article leather के covers हमने लगाए है center में पूरा perforated है तो आपको proper airflow भी मिलेगा fitting आप देख सकते हो दोस्तों कितना जादा beautiful skin tight fitting है airbags compatible covers है यह और जिस तरीके से गाड़ी के अंदर एक blend हो रहा है इसका look जिस तरीके से premium feel आ रहा है पैसा वसूल है boss apart from these seat covers and the mats inside the car the beautiful most thing जो गाड़ी का एक aura और एक vibe अलग level पर transform कर रहा है is the beautiful ambience light inside the car well friends अगर आप देखोगे इस गाड़ी के dashboard door pad floor area हर जाएगे beautiful thin tube के जैसा light जो यह पास हो रही है यह है हमारी razor ambience light जो कड़क धूप में दोफेर के एक बजे कड़क धूप के टाइम पे इतनी amazing brightness दे रही है तो भाई आप रात के टाइम पे imagine नहीं कर सकतो क्या अलग level पे इसका clarity रहेगी brightness भी you can see दोस्तों पूरी के पूरी even है ऐसा नहीं कि इदर dark और यह इदर आए जब तक light हो जा रही है thin tube है invisible आपके हाथ में भी नहीं आएगी the best part about this ambience light is that यह पूरी के पूरी voice controlled है जी हाँ दोस्तों voice controlled है believe नहीं होता है let me just show it to you hello light hello light blue green green yellow white colorful mode can you just see that मतलब you don't have to basically change it by any mobile app or anything आप खाली उसे बोलिये and as it is वो पूरा काम कर देगी colorful mode hello light colorful mode change effect turn off turn on see you can you see that दोस्तों मतलब इसकी इंदर जो technology incorporate की गई है जिस तरीके का इसका product की quality है आज ambience light इतने आ गया market में लेकिन still what makes this special is product quality and no complaints at all plus आपको इसमें warranty भी मिलेगी का कि आपको एक peace of mind रहे एक product की उपर एक trust मिले कि भाई हां जो दाल रहे है एक genuine product है apart from this ambient light inside the car दोस्तों इसका जो head unit भी upgrade हुए to the Santa Rosa 985 with those amazing Audison speakers that is also beautiful and something worth watching get in the car तो दोस्तों आप देख सकतो यह हमारा blowpunk Santa Rosa 985 that is the latest head unit that has ever come out in the blowpunk series till day to day पूरा capacitive touchscreen system मिलेगा आपको यहां पर system जो है हमारा proper genuine 4GB का RAM है 32GB storage है 1280 by 720 that is full HD recording android version 11 है which is the genuine version of android and the best part system के अंदर जो android auto and carplay भी हमें मिलेगा दोनों के दोनों licensed version है ना कि कोई third party system is also cooperative for any TPMS integrations in future and साथ ही साथ हमने इस system के अंदर लगा है हमारा 360 camera तो हम जब यहां पर reverse gear दालेंगे तो आपको reverse का view with the proper calibrated bird view दिखाई देगा reverse gear हटाते ही automatic सामने का view आजाएगा right indicator दालेंगे तो as it is right side का पूरा view आएगा left indicator दालते ही as it is left side का पूरा view आजाएगा indicator हटाते ही सामने का view will be there for a couple of seconds and then it will go back to the original display running में भी कभी आगा 360 operate करना है तो हम as it is जो site चाहे as it is वो click करके वो site का view running में continuously monitor कर सकते है for how much ever time we want the best part about this head unit is that दोस्तों इसमें android auto and carplay दोनों licensed है octa core processor का system है and android version 11 है जो सबसे latest android version में आता है in blowpunk इसके पहले जितने blowpunk के head units थे they were all running on android 9 and 10 so दालने के बाद undoubtedly latest feel है and yes इसका the sound output भी है what I have heard till date it is something very clear very crisp very you know quite decent मिलाब it doesn't give you that punchy feel like a woofer amp obviously बात है लेकिन the output what it gives पैसा वसूल है दोस्तों तो दोस्तों अभी आपने देखा किस तरीके से हमने यह क्रिटा गाडी base model को accessorize किया है मतलब हर एक product जो हमने आज जिसमें दाला है उसका जिस तरीके से एक feel आ रहा है उसका जिस तरीके से एक जगे उसकी जो बन रही है गाडी में it is actually quite significant and दोस्तों अगर आप चाहते हो कि इस तरीके का गाम आज आपकी भी गाडी के अंदर हो तो all you have to do is drive down to Carsonics, Minister Road, Hyderabad and we can get it going दोस्तों अगर आप लोग को हमारा एक काम, ये महनत और ये overall upgrades पसंद आयो हो so do not forget to share and also like the video channel को subscribe नीचे करिये so that the more you guys subscribe the more will I get motivated to get you amazing content every single day thank you so much everyone for watching the video live